मैं अलका से ये सवाल पूशा चाहूंगी जो हम दोगलापन देखते हैं जो 16 दिसंबर की घटना हुई जिस तरह आरती जी भी बोल रही है कि जिम्मेदार कौन है ये देखने वाली बात है ऐसे में बड़ा सवाल यहां पर यह आता है कि बोला गया कि स्पेशल ड्राइव पाइद उससे जादा ही मौजूद हैं लेकिन फिर भी उनको क्लेरिकल जॉब्स में लगा दिया जाता है आप देखते हैं कि कोई बड़ी बिल्डिंग में सरकारी बिल्डिंग में अगर गुस रहे हैं तो एका सुरक्षा कर्मी आपकी चेकिंग के लिए आपका पर्स चेक करने के लिए रहेगी संसद में महिला आरक्षन बिल लटका हुआ है आज तक तो वो पारित हुआ नहीं है ऐसे में महिलाओं की आवाज आखिरकार कौन उठाएगा अगर उनकी सुरक्षा का सवाल है तो कौन उनको सुरक्षा देगा क्या वो खुद अप सरकों पर उतर के खुद ही अपने सुरक्षा करेंगी या कानून हाथ में लें क्या करें हम अगर ये प्रशन उठा रहे हैं आज कि जिम्मेदारी किसकी बनती है तो मुझे लगता है कि हमी शायद गुमरा है कि हमी नहीं तैक कर पारें जिम्मेदारी किसकी है सरकार हो कानून हो पुलीस हो प पेश कर रहा है और इसलिए मुझे लगता है अपराधी भी बहुत खुश है अगर वो चैनलों पे भी देख रहे होंगे कि हम अपराध और अपराधी की चिंता और बात कम करके हम एक दूसरे के ओपर जितना कीचर उचाल सकते हैं वो उचाल रहे हैं और हम बिखरे हुए हैं हम एक नहीं है यह मुझे सबसे आपने महिला पोलीस की भरती की बात की आपने का जितनी होनी चाहिए उससे ज़्यादा है पर यह बात तैह है कि उसकी न्युक्ती या उसकी जो परसिक्शन था जिस तरीके का वो नहीं दिया गया शायद उसका परसिक्शन इसी लेवल फर् करती अभी तक नहीं है तो उसे करना होगा क्योंकि देखिए जब से यह वारदात बड़ी है महिला अंदोलनकारी जो है वो भी बड़ी है और उन महिला अंदोलनकारियों को हैंडल करने के लिए आपके पास महिला पुलीस उस तरपर उस ट्रेनिंग की नहीं है जिस वज़ है अलका अलका यह मांसिक समस्या भी है आपके पास महिला सुरक्षा कर्मी होगी भी तो आप उसे त्यनात कर दीची और पता लगे अंदोलनकारियों ने महिला पुलीस को ही पकर के लिए वो धो डाला तो उसकी ट्रेनिंग इस तरीके से हो कि इस तरह के आंदोलनों से वज अलका तो रखंगतिजी यह मैंसिक समाज की समाज की मैंसिक्ता का सवाई है यहाँ पर पुलिस की मैंसिक्ता का सवाई है और सबसे बड़ी बात है कि सरकार